ओम श्री गणेशाय नमः। जय भोलेनाथ, जय Shiv Shakti। Welcome back to our channel. कैसे हैं आप सब? आज हम एक monthly reading करने जा रहे हैं फॉर the sagittarius sign, यानी कि धनु राशि के लिए, और देखेंगे आने वाला ये जो महीना है आप सभी लोगों के लिए कैसा रहेगा। ये जनरल रीडिंग है। अगर आप पहली बार चैनल पे आ रहे हैं, I welcome you. Don't forget to like, share and subscribe our channel. और बाकी की जो डिटेल्स हैं अपॉइंटमेंट के लिए वो भी ऊपर स्क्रीन पर आ रही हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। सो लेट्स बिगिन और देखते हैं sagittarius आ, ये महीना कैसा रहने वाला है। आ, एक छोटा सा छोटा सा मैसेज और, अगर आप डेली tarot reading देखना चाहते हैं तो आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं। पेज का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं और अपनी डेली tarot reading एंजॉय कर सकते हैं। तो हमारे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो करना मत भूलिए। सो लेट्स बिगिन और देखते हैं क्या ब्लेसिंग्स आ रही हैं। सबसे पहले हम भगवान की ब्लेसिंग्स ले लेते हैं फॉर ऑल द sagittarius. क्या ब्लेसिंग्स आ रही हैं? Okay, so Sagittarius, let's find out. Okay, so we have here Agni Dev. Okay, <clears throat> देखिए फायरी एनर्जी है, ठीक है sagittarius, तो यहाँ पे god of fire and I saw Krishna as well. तो जो लोग कृष्णा में, लॉर्ड कृष्णा में बिलीव करते हैं तो उनका भी आई थिंक ब्लेसिंग्स आ रही है। बट यहाँ पे अभी right now we have Lord Agnidev, lord of fire, god of fire. Okay, improved digestion, ठीक है, true knowledge and worldly riches, और acquisition of inner powers through yoga, freedom from debasing desires and habits. तो मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको ब्लेसिंग्स मिल रही हैं अग्निदेव की तरफ से। uh, मुझे ऐसा लगता है आपका डाइजेशन अच्छा हो सकता है और ट्रू uh, नॉलेज या you know in this world जो भी जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है तो वो ज़रूरतें आपकी पूरी हो रही हैं and maybe inner power as well. और हो सकता है कि आप कनेक्ट करें थ्रू योगा या you know self discipline, मतलब uh, जो भी जो भी हम करते हैं like taking care of your health, food, ठीक है, specially connected with that energy, वो चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। Then we have freedom from desires, ठीक है, तो जो चीज़ें आपको आपकी लाइफ में गलत, you know, uh, जहाँ आपको लग रहा था कि नहीं आपको ये हैबिट गिव अप कर देनी चाहिए, तो उसमें भी आपको हेल्प मिल रही है। तो ये सारी ब्लेसिंग्स आपकी तरफ आ रही हैं। एंड येस ऑफ कोर्स थोड़ा सा गुस्सा कम करना होगा और थोड़ा सा यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि <clears throat> कभी-कभी गुस्से में हम बहुत कुछ बोल जाते हैं जो नहीं बोलना चाहिए, वो चीज़ भी दिखाई दे रही है। God of fire we have, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। चलिए अब फटाफट से ओवरऑल एनर्जी चेक करते हैं for all the Sagittarius February month क्या रहने वाली है overall energy. Let's find out. Okay, we have the magician card here. Wow, देखिए हो सकता है लाइफ में आप शायद प्रॉब्लम्स के थ्रू निकल रहे हो in the past of course, कुछ फाइनेंशियल इश्यूज चल रहे हों, इमोशनल कोडिपेंडेंसी या कुछ, उन सब में से निकल के आप, मुझे ऐसा लगता है यू आर मैनिफेस्टिंग। और ये जो महीना है आपके लिए ट्रू, लाइक आप कुछ भी इनफाइनाइट पॉसिबिलिटीज़, नंबर एट, ठीक है, आप एट को देखते हैं, इट्स लाइक इनफाइनाइट, तो वो चीज़ हमें दिखाई दे रही है कि आप कुछ भी अपनी लाइफ में अचीव कर सकते हैं। It should be in a balanced way, ठीक है, बैलेंस्ड अप्रोच रखिए। और यस <clears throat> मे बी हो सकता है आपने बहुत कुछ वेट किया है, बहुत कुछ अपने पे काम किया है, but now I am getting like कि it's coming true, wishes coming true जिसे कहते हैं, फेब्रुअरी मंथ स्पेशली। चलिए अब हम लव लाइफ की बात कर लेते हैं sagittarius के लिए, uh, जो लव लाइफ कैसी रहने वाली है फेब्रुअरी मंथ में। Okay, so we have here hermit card. Love life की बात करें तो आई थिंक यहाँ पे अभी मुझे ऐसा लग रहा है खालीपन सा दिखाई दे रहा है, खालीपन महसूस हो रहा है और आप टाइम ले रहे हैं और टाइम ले रहे हैं सोचने में। Maybe it's about like you are controlling, you are trying to control your desires, या हो सकता है कि आप maybe you have lot of options but you are thinking, ठीक है, आपके अराउंड लोग हैं और आप सोच रहे हैं, वो चीज़ मुझे दिखाई दे रही है। And keeping yourself bound. On the other hand आपके जो पार्टनर हैं समबडी लॉयल, ठीक है, we have that emperor energy, या कुछ के लिए हो सकता है it's, it's about karmic soulmate, कुछ के लिए हो सकता है it's about this person is like <clears throat> यहाँ कोई रिफ्यूज़ल है, ठीक है, आपकी एनर्जी में और इनकी एनर्जी में फ़र्क है। मे बी ये पर्सन लाइक शायद हो सकता है कि थ्री ऑफ सोर्ड्स मुझे एनर्जी दिखाई दे रही है, हो सकता है उनको लगता है कि थर्ड पार्टी है और आपकी लाइफ में हो सकता है आपको लगता है थर्ड पार्टी है, ये चीज़ है। और may be torn between choices, ठीक है, तो अभी फ़िलहाल वो चीज़ मुझे दिखाई दे रही है, हार्ट ब्रोकन, शैटर्ड, वो चीज़ दिखाई दे रही है। या आप लोगों का जो कनेक्शन है वो ऑन ऑफ है, ऑन ऑफ ऑन ऑफ, ठीक है, लाइक हो सकता है डिस्टेंस हो, हो सकता है कहीं और रहते हो, ठीक है। अब इनका नेक्स्ट मूव आपकी तरफ, I think no move, we have knight of pentacles, तो कोई मूव नहीं है स्पेसिफिक, ठीक है। In fact somebody is like you know moving away. और आपकी तरफ से मुझे लगता है कि आप भी कोई, आप भी अपने काम में बिज़ी हैं, अपने आप को बिज़ी रख रहे हैं, maybe you have already have a family, बच्चे हैं, या ऐसी कोई सिचुएशन हो सकती है थर्ड पार्टी वाली, ठीक है। तो आउटकम क्या है, आई थिंक अगेन अगर ये सब सिचुएशन है तो फिर कौन है जो मैनिफेस्ट कर रहा है अभी भी इस रिलेशनशिप को, कौन है जो एफर्ट्स पुट कर रहा है, ठीक है। अगर बात नहीं करनी है, अगर दूरियाँ हैं, अगर आप डिसइंटरेस्टेड हैं या ये पर्सन डिसइंटरेस्टेड है, तो फिर ये मैनिफेस्टेशन आई डोंट थिंक कि ये कैसे है, मुझे नहीं पता, बिकॉज हमारे पास दोबारा ये मैजिशियन का कार्ड आया है। सो मे बी इट्स अबाउट कि कोई मैनिफेस्ट कर रहा है स्टिल इस कनेक्शन को, इस, uh, इस रिलेशनशिप को, ठीक है। और शायद हो सकता है कि ये आपकी एनर्जी है और SOMETHING गोइंग ऑन, ठीक है, वो चीज़ें हो रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि येस मैरिज, ठीक है, समथिंग रिलेटेड टू मैरिज या दिस एंड दैट, या हो सकता है कि ऊपर से कुछ और शो कर रहे हैं और अंदर से कुछ और चल रहा है, वो चीज़ दिखाई दे रही है हमको।
for all the Sagittarius. So this is it for February month. चलिए अब हम करियर की बात करेंगे। करियर वाइज uh, ये जो महीना है कैसा रहेगा आप लोगों के लिए? Okay, career wise it seems to be good. We have that victory card, success card here, ठीक है, एस ऑफ कप्स और new opportunities, something learning, learning something new. और हो हो सकता है कि आप कुछ अच्छा कंटेंट फील कर रहे हो। मे बी कुछ लोगों के लिए ये हो सकता है कि uh, रास्ता, you know like कुछ डिफरेंट ट्राई कर रहे हैं, मे बी अ डिफरेंट जॉब या पाथ, आपको आपका पाथ मिल गया, आपको आपका पर्पस मिल गया है। और शायद हो सकता है कि डिफ़िकल्टी आ रही थी या स्टेपिंग फॉरवर्ड में अभी भी डिफ़िकल्टी आ रही है। फेब्रुअरी मंथ में मुझे कुछ चेंजेस दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, maybe end of something and beginning of something new, ये चीज़ दिखाई दे रही है। चेंज मनी वाइज भी it's going to be good, ठीक है, uh, लेकिन चेंज ज़रूर है। यस, मुझे ऐसा लग रहा है there is some change. Yes, career front में अगर हम बात करें तो जैसे मैंने बोला कि पाथ डिफरेंट हो सकता है, maybe you are taking steps further या ऐसा कुछ भी हो सकता है। चलिए अब आ, क्या गाइडेंस है फ्रॉम द एंजल्स SAGITTARIUS के लिए फेब्रुअरी मंथ के लिए, ये हम देख लेते हैं। ओके, सो क्या गाइडेंस है प्लीज़ एंजल्स हमें बताइए। Suppression, we have here ten of wands, बहुत ज़्यादा प्रेशर, बर्डन, ठीक है, और माइंड, uh, आपका माइंड इस टाइम ऐसे है, आप देख लीजिए कार्ड में, मुझे कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नाउ आप शायद हो सकता है आप अपने पोटेंशियल को पहचानते नहीं हैं और maybe it's about that you are putting your energy into wrong things. आप अपनी जो एनर्जी है वो गलत जगह, गलत डायरेक्शन में लगा रहे हैं, वो चीज़ मुझे दिखाई दे रही है, ठीक है। इट्स अबाउट कहाँ जा रही है आपकी एनर्जी, सप्रेशन, दबाना अपने आप को, अपने इमोशंस को दबाना, या बहुत टेंशन लेना, या ओवर थिंकिंग करना, या अननेसेसरी सोचना, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। जहाँ नीडेड नहीं है वहाँ जा रही है एनर्जी। एंड इनफैक्ट मुझे ऐसा लगता है कि आपको ग्रो करना है, आपको राइज करना है, ठीक है। और ये जो इतनी ब्यूटीफुल एनर्जी है, देखिए फायर, स्टार्टिंग में हमने क्या देखा था, fire, Agnidev, lord of you know fire. तो वो जो फायर है उसको सही डायरेक्शन दीजिए आप, उसको उसको अपने पर्पस की तरफ, ठीक है, अपने सही लाइक you know सही डायरेक्शन की तरफ देंगे तो आई थिंक वो आपके लिए हेल्प होगा। Inner force, that kind of a thing I am getting for all the Sagittarius. So इस इस चीज़ को ज़रा सा ध्यान दीजिए, ठीक है, उसको सही डायरेक्शन दीजिए। सो दिस इज़ इट, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई हो और मुझे कमेंट करके बताइए। मिलती हूँ next time, till then take care, अपना ख्याल रखिए।